अलो नमस्कार मेरा नाम है नकुल कुमार और आप मुझे मेरे फेस्बुक पेज नकुल कुमार पेज पे देख रहे हैं मैं क्या दिखाना चाहता हूं आपको यह आप देख रहे हैं जो यह मोती जील है यह मोती जील मोतीहारी का हिर्दा एस्थली कही है मोतीहारी की और यह देखिए और यह जो बन रहा है यह मिटी भराई हो रही है यह जो आप मिटी भराई देख रहे हैं यह पूरा मिटी भराई यह पूरा वो देखिए मुंसिरपुल वहां गायतरी मंदीर और यह चले जाए तो वहां गांधी चोक है आगे जब बढ़ेंगे तो और यह जो टूटा हुआ सब कुछ दिख रहा है यह कभी आतिकर्मन अभ्यान चला था जिसमें सभी टूटा हुआ है और वह देखी बृच्छे स्थान है जिसको बहुत सारे लोग बीचिया स्थान बीचिया स्थान कहते तो यह जो मिटी भराई हो रही है यह मोतिजल किनारी किनारी मिटी भराई हो रही है और आने वाले समय में आने वाले च्छे महिना और एक साल में जो है यह मोतिहारी का एक मरिन ड्राइब की तरह बन रहा है और आने वाले समय में आपको जो है जो मोतिजल किनारी किनारी और गांधी चोक से ये रास्ता सीधा निकलेगा और ये सीधा रास्ता जो है वो जानपूल चोक पर जाएगा और अभी तो ब्रिच्छा इस्थान तक आ चुका है और इसके बाद मिस्कॉर्ट और मिस्कॉर्ट के बाद सीधा आपको ग्यानबवु चोक ग्यानबवु चोक के बनाजरा आपको देखने को मिलेगा है जिस तरह से मुंबई में मरिन ड्राइब बना हुआ है अटल जो सेतू बना है तो यह सेतू नहीं है यह तो सबक मोती जिल समझी है मोती जल की भराई कर जब्ध करका इसमेस्ट το लगेंगे नहीं लगेंगे को तो आने-वाले भविश में देखने को मिलेगा फेल हम लोग जो सुन रहे हैं उसके अनुसार सब्ध मृनेगी उसके अलावे किनारे कैनडी कणनाली बनेगा शिटिंग चियर लगेगा और आने वाले समय में लोगों को टहलने के लिए अच्छा जगा मिल आएगा तो चलिए कोई भी विकास का काम जो है वो हो रहा है तो अच्छा ही है और आने वाले समय में यदि इधर जो बात चल रही है कि चार साहरों में मेट्रो चलेगी मोतियारी भी कहीं न कहीं से लिए तायार है और मुते जिफिल किनारी किनारी क्यारी मेट्रो या फिर ट्रॉय ट्रेन का जो लोगों की परिखल्पना है वो अगर चलने लगे तो काफी सुन्दर दिर से दिखेगा फिलहाल ये जो है मोति हारी के मोति जिल के उत्तर में सड़को का निर्मान हो रहा है पुराव से पशिम की ओर और अभी वो दक्षनी भाग है मोति जिल का उसस साइड में भी कोई निर मान करें तो फिलाल नहीं चल रहा है लेकिन आने वाले समय में इसके निर्मान हो जाने के बाद सुन सुनने में ऐसा आ रहा है कि ground का निरमान उस साइड भी और ब्रीज के निर्मान से लोगों को इस पार से उस पार जाने में सवहुलियत होगी, नहीं तो काफी डिस्ट्रेंस ते करके जाना पड़ेगा, फिरहाल जो संकल्प है, मोतिजिल के किनारे किनारे स्टलक निर्मान का, वो संकल्प धीर धीरे ही सही लेकिन फली भूत होता रहा है, मेरे दादा जी कहा करते थे, कि उनके पिता जी कहते थे, कि बच्पन में, मेरे दादा जी बच्पन में, उनके पिता जी, मेरे दादा जी के पिता जी कहते थे, कि दस्ट्रक बनने वाला है, और लगभग, देखिए, वर्सों बीत गया, मुझे लगता है कि अग्र आ रहे थे और हम दूख देख रहे हैं तो पता नहीं क्यों इतना लेट हो गया क्योंकि जिसमें वीरल आबादी थी उसमें ये निर्मानकार्य अगर हो जाता तो कहीं न कहीं इतने बड़े इस तरफे अतिकरमन ना होता ना अतिकरमन हटाने का ड्राइब चलाना पड़ता ना और ये वीडियो आको कैसा लगा इस पर अपने परतिकरी अवर्शदे अच्छा लगा तर लाइक शेयर करें हमारे पेज पर नए हैं तो हमारे पेज को फोलो कर ले लाइक कर ले और यह दिया वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तैंक्यू, जैहिंद